नमस्कर दोस्तों सवागत है आप सभी कर अनीता जी का किचन में दोस्तों आज आज हमारे कीचन में बनने जा रहा है तो तयाол है आज हमारे किचन में बनने जा रहा है मैंगो सेक और मैंगो फू मेंग और पूट Singing आप लोग Xu कर्यार नंद धेख़ यू यह क्या तो आप लोगों को रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर आगई हूँ दोस्तों मैं मेंगो सेक का भी मेंगो फुरूटी दोनों ही बनाओंगी आज बड़ा ही स्वादिश चूले पर बनाओंगी आप लोगों को पसंद आएगा तो रसीले रसीले आम ले लिये हैं आम का सीजन चल रहा है तो आप लोगों के लिए मैं बना के तियार करती हूं तो सबसे पहले हम आम को धोएंगे आम हम बड़े बरतल में डाल के धो लेंगे तो देखे कितना बड़ा बड़ा आम है इसमें करवाइट लगा रहता है तो इस तरीके से धो लें और देख सकते हैं कितना बड़ा बड़ा आम है तो एक आम का हम मैंगो सेक बनाएंगे और तीन आम का हम मैंगो प्रूटी बनाएंगे तो दोनों मैं बनाऊंगी तो दोनों के बनाने के लिए हम क्या क्या लिए हैं आपको बता देते हैं पहले इसका मैंगो सेक बनाएंगे और यह जो तीन आम बचे हैं इसका हम मैंगो फुरूटी बनाएंगे इसके लिए मैंगो फुरूटी के लिए हमें चाहिए कच्छे आम कच्छे ले लिए हम तो देखिए इस तरीके से हम आम को पहले चील लेते हैं पहले इसका डंठल के पास से ह पकाम है, गाव में तो हम लोग इस आम को माल्दे आम बोलते हैं, आप लोग इसे कौन सा आम बोलते हैं बताईएगा, तो इस तरीके से मैं इसे छील लेती हूँ, माल्दे आम में थोड़ा रेशा जादा होता है, ये देखिए रेशा आपको नजर आने लगा होगा, लेकिन गूदा बहुत होता है, तो देखिए हमें इसी तरीके से आम को छील लेना है, एक थाली में इसका गूदा निकालेंगे, तो गूदा निकालने के लिए आपको जैसा मरजी वैसा काट के निकालें, बड़ा बड़ा भी काट सकते हैं, छोटा छोटा भी काट सकते हैं, इसका ग अब कच्चा आम का भी हम गुदा निकाल लेते हैं तो दो किलो आम में आप 200 ग्राम कच्चा आम डाल सकते हैं अगर थोड़ा आपको खट्टा कम पसंद है तो 100 ग्राम भी डालें अब की 200 ग्राम में बढ़ियां फुरूटी बनता है कच्चे आमको हम बारीक बारीक कुचूट लेगें यह देखिए कैसे काट रही हूं इस तरीके से छोटा-छोटा पीस काट ले रही हूं दो किलो पक्ता आम में दोस्तों 200 ग्राम कच्च आम डाले हैं थोड़ा सा कम ज्यादा भी आप कर सकते हैं ऐसा कोई दिक्कत नहीं है एक आम जो हम बचाए थे मैंगो सेक के लिए उसे भी छील लेते हैं दोस्तों यह देखिए बड़ा ही पीला आम है देखके लाला चाह र देखिए मिक्सिजर में निकाल के डाल लेती हूं और फिर हम मैंगो सेक बनाएंगे यहीं पर हम गाय कदूर डालेंगे जितना आपको गाढ़ा रखना हो उतना ही डालिए गमना यहां पर थोड़ा मलाई भी डाल ली हूं यहीं पर दोस्तों चीनी या मिसरी कुछ भी हो आप डाले अपने मीठा के अनुसार मैं दो चवमच डाल ली हूं अब इसे हम बिलकु है दो टार गई है कैसे इसको इसको रिश को गारी में एक बिली आई थी तो चीडिया लोग यहां पर घरती है तो उसको बेख के ना वेख यह को खाने को जह प्रता मरने को गई तो चीडिया को गुष्ण वुप अबाज के बहुत दूर तक उसको ले गई मैं मीठी का लेप लगा नहीं हुआ चुला जला ये दोस्तों ऐगे उठाए रही है मै हमеци से दोस्तों सड़ा दर लेते हैं कि करौदार में हम जो आम काते हैं डाल लेंगे, आम में हम एक कप पानी डाल लेते हैं, जादा नहीं डालेंगे, इसे अच्छा से गलनी के लिए छोड़ देंगे, तो देखें कितना बढ़िया इसमें उबाल आ रहा है, तो इसे हम कम से कम आठ से दस मन पकाएंगे, उसके बाद इसमें हम क्या क्या चीज डाल में आपको बता देती हैं, बीच बीच में इस तरीके से चलाएंगे, यह नीचे से हमारा मेंगो लगे ना, तो देखें तो हम इसे हलवा के इसे पका लिए हैं, शाट आठ मीनट, बहुत अच्छा दीख रहा है, अब यहीं पे चीनी डालेंगे, तो मैं यहां पे डेढ़ सो ग्राम चीनी डाल रही हूं, और अच्छा से इसे मिलार देंगे, यहां पे देखें थोड़ा सा अच्छा कलर आने के लिए फूड कलर डाल रही हूं, आपका मन करें तो डाले नहीं तो आप ना डालें, आप केसर कलर भी डाल सकते हैं, अब मिला दोंगी, इसे दो-तीर मिनट और पकाऊंगी, इसके बाद इसे ठंडा करेंगे, तो देखें दोस्तों हमारा मैंगो फूटी के लिए मैंगो पक के तयार हो गया है, कितना अच्छा खॉल रहा है देखिए, इस तरीकी से खदकना चाहिए, तो आपका मैंगो फूटी करके रिखेंगे तो ख़राब नहीं होगा, अब हम इसे उतार लेते हैं, और ठंडा करेंगे, हमारा मैंगो ठंडा हो गया है, तो यह खम जार में इसे डाल के और बिल्कुल बारिक पीसेंगे, पानी नहीं डालेंगे, इसमें ऐसी पीस लेंगे, एक छनी लिए यह में छान लेंगे इस तरीके से इसका गुदा गुदा निकल जाएगा जो रेशा होगा उपर ही रुख जाएगा तो देखें कितना बढ़ियाँ हमारा मैंगो फूरी का पॉल नीचे आ जा रहा है जितना रेशा होगा सब उपर रह जाएगा इस तरीके से हिला-हिला के लिए सारा कसारा इस तरीके से चम्म से चलाचला के आप निकाल लें, थोड़ा मैं पानी डाली थी से फीस्ते वक्त, जितना भी मोटा पाथ होगा, वो सब छनी में रह जाएगा, तो देख पारे हमा कितना बड़ियां, हमारा मेंगो फूर्टी के लिए छन के तयार हो जा रहा है, तो देखे सारा रेशा हम निकाल लिए हैं, इतना स तो मैं नलका का ठंडा पानी डाली थी दोस्तों, आप चाहें तो इसमें वरफ डाले हैं, या फ्रीज का पानी डाले हैं, और ये देखे बिल्कुल बढ़ियां जैसा बजार में विखता हैं ना, मैंगो फूर्टी सेम बनके तयार है, आपको कैसा लग रहा देखने में बत क्योंकि हमारे पास अभी फिरीज नहीं है, फिरीज लोंगी में बहुत जल्द, तो फूर्टी को मैं निकाल लेती हूं ये गिलास में, बहुती बढ़ियां, लजीज लग रहा देखने में, अब हम मैंगो सेक भी सर्व कर लेते हैं, तो एक मढ़ काटोरा में सर्व कर रही थोड़ा सा जो भी ड्राइफुड आपके पास हो डालें, चेरियोरी हो तो डालें, हमारे पास चेरियोरी नहीं है दोस्तों, तो देखिए कितना बढ़ियां लग रहा, इस तरीके से मैं इसे कटोरे में ही सर्व कर दी हूं, आपको कैसा लग रहा है बताईएगा, तो बिल्कुल गढ़ा गढ़ा मजा जाएगा, इसमें दूद डाली थी, तो इस तरीके से हम बनाते हैं, आपको कैसा लगा बताईएगा, और अपने घर पे जरूर बनाईएगा एक बहुत ही कम आम में धेर सारा फुरूटी भी बन जाता है, और बच्चों को बहुत पसंद आ लेकिन बच्चे आपके अगर छुट-छुट हैं, तो आप भी बना के इसे फिरीज में रख लीजिए, और एक हापतर तक उन्हें पिला सकते हैं, बहुत ही मजाएगा, अपने हाथों से बनाया हुआ मैंगो फुरूटी मैंगो से खिलाईगा तो बहुत मजाएगा आपको कैसा लगा हमारा मैंगो फुरूटी और मैंगो सेख बनाने के तरीका बताईएगा कमेंट बॉक्स में, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किजिएगा, और मैं क्या क्या रेसिपी लेकिया ह लिखते रहा है, तो मैं मिलती हुए एक नए वीडियो में जब तक लिए, इंजोई करें मैंगो फुरूटी और मैंगो सेख के साथ